आपको क्या लगता है मोदी जी को इस बात की, की भनक नहीं होगी?
पहुंचाइए इस बात को सर।
उनको भी पता लग गया होगा।
लेकिन उन उनकी तो एक आवाज़ नहीं पब्लिक को आ रही है अभी तक।
वो नहीं सुनेंगे, वो बहरे हो चुके हैं।
कोई
सत्ता में बैठने के बाद लोग बहरे हो जाते हैं। कितने लोग लोगों का घर टूटा है?
बहुत सर, क्या हम गिनती से बताऊं, ज़्यादा सर, ज़्यादा नब्बे बानवे क्या ज़्यादा होगा सर,
नब्बे बानवे, नब्बे बानवे, नब्बे बानवे,
छियानवे घर टूटे हैं,
छियानवे घर टूटे हैं अब तक।
छियानवे।
छियानवे घरों पे
तो छियानवे घर से मोदी जी को क्या हो जाएगा, क्या फर्क पड़ जाएगा उनको सर?
हमारा तो बर्बाद हो गया सारे परिवार।
आप आप ना बर्बाद हुए, मोदी जी को क्या लेना देना है? मोदी जी को लेना देना रहता तो ये buldozer चलवाते लोग।
बिठाए हम लोग, उसके बाद देखिए वोट देते हैं, वोट देते समय आगे वोट दीजिए, वोट दीजिए, सब मिलकर के वोट दे के बिठाए, इसलिए बिठाए इस कुत्ते को।
NitishKumar जी ये पूछ रहे हैं कि अपनी जवान बेटियों को लेकर कहाँ जाएं इस उम्र में, जिस उम्र में इनको जो अपने पूरी ज़िंदगी की कमाई लगा के इन्होंने अपना घर बनवाया था वो तो टूट गया सर, तो क्या आपके वहाँ मुख्यमंत्री आवास पे भेज दिया जाए? ऐसा समझ सकता हूँ, एक उम्र में है और कितनी मेहनत से उन्होंने इस मकान को बनवाया होगा। काफ़ी देर से उसी सीढ़ी पे बैठे हुए थे, काफ़ी देरी देरी से उसी सीढ़ी पे बैठे हुए थे, क्या बीत रही होगी उनके ऊपर। हाउसिंग बोर्ड और तमाम अधिकारियों की गलती, नगर निगम के अधिकारियों की गलती, और भुगत रही है ये आम जनता।
किया है, क्योंकि रजिस्ट्री में उसका जिक्र नहीं है। और अगर हाउसिंग बोर्ड ने सही तरीके से किया है तो फिर रजिस्ट्री कैसे हो गई? ठीक है, क्योंकि रजिस्ट्री से पहले तो जांच होती है, और अगर रजिस्ट्री गलत तरीके से हुई है तो इन लोगों के घरों को तोड़ने के बजाय रजिस्ट्री अधिकारियों को पकड़ना चाहिए।
लेकिन गारंटी नहीं है। एकदम शरीर कांपने लगता है। जब buldozer चला था पूरा धरती कांप रही थी, इंसान दहशत में थे। ऐसे लग रहा था जाके गंगा जी में कूद जाए कि कहाँ चले जाए। और अवैध कैसे है? ये सरकार अवैध है, ये सरकार अवैध है, हम लोग अवैध नहीं हैं। हम लोग के आँख के सामने यहाँ सारे घर बने हैं। और पुलिस आती थी, एक सुबह सात बजे आती थी, पैकेट भर के पैसे लेके जाती थी राजीव नगर। एक बारह बजे आती थी और एक शाम को पाँच बजे जब काम बंद होता था तब आती थी। और पैसे ऐसे पीछे से लेके जाते थे, पीछे से दो, आगे से नहीं लेना है।
पर चल रही है कनी चार दिन से भूखले प्यासले आय काहे ला बेटी एगो पोता अलग जे बच गेलक भाग से आय पोता के ओन्ने धर ले अथी पर रोड पर ऐसे कर कर देवे के चाही सरकार के। असर सरकार है कुछ अथी पर हमनिए के अथी पर ना मुख्यमंत्री बनल है कौची पर अब वोट देंगे कहियो नहीं देंगे ई तमाशा से।
लोग टूट जाते हैं अपना घर बनाने में, तुम तरस नहीं खाते हो बस्तियां गिराने में। इस वक्त हम लोग patna में मौजूद हैं। गोरखपुर के एक मुख्य, गोरखपुर की धरती से एक मुख्यमंत्री बनते हैं उत्तर प्रदेश में, और buldozer पॉलिटिक्स की शुरुआत होती है। जब buldozer पॉलिटिक्स की शुरुआत होती है तो वो शुरुआत होती है माफियाओं और गुंडों के लिए। माफियाओं गुंडों का कमर तोड़ने के लिए सीएम योगी buldozer का इस्तेमाल करते हैं और उनके घरों को गिरवाते हैं और वो buldozer पॉलिटिक्स अब उसको एक तरह से कहा जा सकता है कि उसका राष्ट्रीयकरण करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन राष्ट्रीयकरण करने में माफियाओं का घर गिराते गिराते आम जनता का घर कब से आप गिराने लगे, जनता को और पूरे देश को पता भी नहीं चला। इस वक्त हम लोग patna के nepalinagar में मौजूद हैं और आप मेरे चारों तरफ जो नज़ारा देख रहे हैं वो नज़ारा किसी खंडहर का नहीं है, वो नज़ारा आम लोगों के घरों का है जो कि खंडहर में तब्दील कर दिया गया पिछले कुछ दिनों में। अब बात आती है अवैध निर्माण की। अगर ये कॉलोनी अवैध निर्माण के रूप में था तो यहाँ पे ये बिजली का खंभा क्या कर रहा है? यदि यह, यह कॉलोनी अवैध निर्माण में था तो जब इसका निर्माण हो रहा था उस वक्त नगर निगम के तमाम वो आला अधिकारी कहाँ थे, तमाम वो जिम्मेदार कहाँ थे? यदि यह कॉलोनी अवैध निर्माण के रूप में है तो उस वक्त सरकारें गहरी नींद में क्यों सो रही थी जब इसकी रजिस्ट्री, जमीनों की रजिस्ट्री की जा रही थी? यदि यह कॉलोनी अवैध निर्माण में है तो इन लोगों की क्या गलती जो अपने मेहनत की खून पसीने की कमाई पाई पाई जोड़कर इन घरों को बनाने में लगा दिए। NitishKumar जी, buldozer पॉलिटिक्स बड़ा महंगा पड़ेगा इस बार, क्योंकि योगी आदित्यनाथ ने buldozer पॉलिटिक्स की शुरुआत आम जनता के घरों को गिराने के लिए नहीं की थी, लेकिन आज buldozer पॉलिटिक्स की देन है कि आम जनता परेशान हो रही है, त्राहिमाम त्राहिमाम कह रही है। मैं इन चाची का एक वीडियो देखा था जिसमें वो बिलख बिलख के रो रही थी और इनका रोना मुझे गोरखपुर से patna पहुंचा दिया। कहाँ पे घर है चाची आपका?
वो का घर है बाबू, वो का
कितने दिन से, कितने दिन से यहाँ पे रह रही हैं? पट
यहाँ ये patna में तीस साल से रह रहे हैं patna में। आ किसू का घर न हल तो सरकार कहाँ गए थे? हैं सरकार के बोल देवे के चाहिए कि हाँ किसू कोई घर नहीं बनाना चाहिए, उन्हें हमारा का जमीन है, चाहे हाउसिंग बोर्ड के जमीन है, हम काहे ला इतना कर्जा लेते, काहे ला हम इस सब मजदूरी करके घर बनाते, पेट मार के भूख मार मार के घर बनाइए, और घर तोड़ दिए, फिर रोड पर चल रहे हैं अखनी चार दिन से भूखले प्यासले हैं। काहे ला बेटी एगो पोता अलग से बच गए भाग से, हैं पोता के ओन्ने धर ले दुख अथी पर रोड पर। ऐसे कर कर देवे के चाहिए सरकार के। असर सरकार है कुछ अथी पर, हमनिए के अथी पर ना मुख्यमंत्री बनल है कौची पर। अब वोट देंगे कहियो नहीं देंगे ये तमाशा से।
NitishKumar जी, ये आह पता नहीं यहाँ तक पहुँच रही होगी कि नहीं, क्योंकि बहुत सारी वीडियो आपने देखा होगा।
हाँ?
ये तकलीफ, ये तड़प आपको आप तक सुनाई दे रही होगी कि नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन जो गुस्ताखी आपसे हुई है ना सर, वो बहुत गलत हुआ है।
हम भूख मर मर के भूख मर मर के बाल बच्चा के पाले हैं, पढ़ाइए हैं, मजदूरी कर कर के घर बनाइए हैं, कर्जा ले ले अखनी कर्जा भरेबो न करा, घर तोड़ दिए तो कर्जा हम कहाँ से भरे? कर्जा वाला ही आवी थे तो कर्जा कम देता है, कहाँ से दे? खा लो तो चार दिन से भूखे ही, तो कर्जा के दे रहा है, है?
तो ये बड़ी अच्छा काम कर रहे हैं। नहीं हम जैसे कला पर रहे जैसे तो परवे करेगा सबके।
ये श्राप जो आपको मिल रहा है ना सर, उन तमाम लोगों को जो जिम्मेदार हैं, क्योंकि इस जब मकान का अवैध निर्माण अगर ये हुआ था तो पैसा थानों से पैसे ले लेके तमाम लोगों को आ, का आदेश दिया गया था निर्माण के लिए। आपका भी यहाँ पे घर है?
हाँ भैया, मेरा भी घर है, जस्ट बस एक घर के बाद मेरे ही घर का नंबर।
कहाँ पे? तो, तो लेकिन अभी बच गया।
हाँ अभी बचा है, अभी बचा है, लेकिन गारंटी नहीं है। एकदम शरीर कांपने लगता है। जब buldozer चला था पूरा धरती कांप रही थी, इंसान दहशत में थे, ऐसे लग रहा था जाके गंगा जी में कूद जाए कि कहाँ चले जाए। और अवैध कैसे है? ये सरकार अवैध है, ये सरकार अवैध है, हम लोग अवैध नहीं हैं। हम लोग के आँख के सामने यहाँ सारे घर बने हैं। और पुलिस आती थी, एक सुबह सात बजे आती थी, पैकेट भर के पैसे लेके जाती थी राजीव नगर, एक बारह बजे आती थी और एक शाम को पाँच बजे जब काम बंद होता था तब आती थी। और पैसे ऐसे पीछे से लेके जाते थे, पीछे से दो, आगे से नहीं लेना है। तो ये कमाने का एक जरिया बना दिया, हमारा पैकेट भी भरे और टूटना तो है ही, कमा लो जितना कमाना है, टूटेगा तो लाइन नहीं देते, क्यों दिया? लाइन दे दिया, नहीं देता बिजली तो आदमी अपंग की तरह यहाँ नहीं रहता ना।
यशवंत,
हम्म? अपंग तो नहीं रहता, बिना बिना लाइट के पानी भी नहीं मिलती। कौन सा सरकार यहाँ पानी घर घर पहुँचाती? घर घर
यशवंत थोड़ा आप पास आइए और थोड़ा सा समझाइए, ये चूँकि इस पे आपने पूरा रिसर्च किया, क्या है पूरा, मतलब कि ये जो हाउसिंग बोर्ड और नगर निगम ये सारी चीज़ें क्या है?
जैसे जैसे जब पटना ग्रोइंग एज में था, ठीक है, सत्तर के बाद अस्सी की जो दशक थी, तो ये सब दीघा वगैरह जो है चंवर के इलाके थे। तो पटना हाउसिंग बोर्ड की स्थापना हुई थी बहुत पहले, तो उसने पटना हाउसिंग बोर्ड ने इस इलाके को भी, पूरा ये राजीव नगर का इलाका जो है, पूरा इलाका ये दीघा, आधा दीघा ऐसे समझिए आप कि आधा दीघा जो है वो हाउसिंग, एक मिनट चाचा, हाउसिंग बोर्ड ने ही बसाया है। उसमें ये ये इलाका जो है, जिस इलाके में buldozer चल रही है, ये एक हज़ार चौबीस एकड़ का इलाका है। इसके अलावा भी इलाका है, लेकिन ये जो इलाका है, इसका जो एक हज़ार चौबीस एकड़ का जो मामला है, वो ऐसा मामला है कि यहाँ के किसानों को ठीक ढंग से मुआवजा नहीं मिला।
ठीक है।
ठीक ढंग से नहीं मिला ही नहीं है, हम किसान हैं यहाँ,
आ, मतलब मिला ही नहीं, अधिक अधिग्रहण जो हुआ, जो उसमें भूमाफिया टाइप के लोग थे उस समय,
हम्म हम्म
मिला ही नहीं है।
उस समय की सरकारों में, ए, एक मिनट चाची, जो उस समय के सरकारों में प्रभावशाली लोग थे उन्होंने अपना निकाल लिया।
हम्म हम्म।
जैसे इसमें कई लोगों की ज़मीन थी जो बड़े ठेकेदार वगैरह भी थे, उनका निकल गया। आम किसानों का एक रुपया एक पाया जो है भुगतान जो है हाउसिंग बोर्ड ने नहीं किया। उसके बाद वो किसान हाई कोर्ट चले गए। हाई कोर्ट जाने के बाद हाई कोर्ट ने आदेश दिया कि किसानों का जो मुआवजा है, जो पैसा है, उसको आप पे कीजिए। लेकिन हाउसिंग बोर्ड ने उसमें आनाकानी की, उसमें फाइलें दौड़ती रहीं जैसा तंत्र में होता है, हुआ कुछ नहीं। उसके बाद किसान जो है कोई कितना दिन तक जो है अब हाउसिंग बोर्ड इसको बेचे या हाउसिंग बोर्ड इस पे आ, का, कुछ करे, उससे पहले किसानों ने इन ज़मीनों को लोगों को बेचना शुरू कर दिया।
ठीक ठीक।
ठीक, अब इसमें
अच्छा, जब ज़मीन बेचे होंगे तो रजिस्ट्री भी हुई होगी।
रजिस्ट्री हुई होगी। तो अब इसमें यही चीज़ है कि जब आपने हाउसिंग बोर्ड ने इसको अधिग्रहित किया तो या तो हाउसिंग बोर्ड ने अधिग्रहण गलत तरीके से किया है क्योंकि रजिस्ट्री में उसका जिक्र नहीं है, और अगर हाउसिंग बोर्ड ने सही तरीके से किया है तो फिर रजिस्ट्री कैसे हो गई?
बिल्कुल।
ठीक है, क्योंकि रजिस्ट्री से पहले तो जांच होती है, और अगर रजिस्ट्री गलत तरीके से हुई है तो इन लोगों के घरों को तोड़ने के बजाय रजिस्ट्री अधिकारियों को पकड़ना चाहिए, जो उसमें कर्मचारी हैं, जो रजिस्ट्रार हैं, उनको पकड़ना चाहिए। लेकिन सरकार जो है उल्टे इनके यहाँ buldozer लेके पहुँच गई। पहले कुछ दिन पहले इनको नोटिस भी दिया गया था।
नहीं कोई के घर पर
पूरे bihar की जनता बहुत ध्यान से ये बात सुन ले और समझ ले, सरकारों को जब कुछ नहीं सूझता है तो इसी तरह से अपनी मनमानी करते हैं। और इस बात को समझना होगा, इस क्रोनोलॉजी को समझना होगा कि जो आज patna के नेपालीपुर में हुआ, ने, nepalinagar में हुआ है, वो कहीं पे भी हो सकता है और सरकार जब चाहे तब किसी भी गरीब का मकान ढा सकती है और हम और आप इसी तरह से बिलखते रह जाएंगे, कुछ कर नहीं पाएंगे। तानाशाही चल रही है। 1945 के पहले का अंग्रेजों का दौर है ये। NitishKumar जी, गलती हुई आपके अधिकारियों से, हाउसिंग बोर्ड से। रजिस्ट्री अगर इनका अगर ये अवैध निर्माण है तो रजिस्ट्री क्यों हुई? और यदि रजिस्ट्री हुई तो यानी कि हाउसिंग बोर्ड सही से अधिकृत, अधिकृत नहीं कर पाया। ये तमाम सवाल है जो आपके इस कार्रवाई के ऊपर सवाल खड़ा कर रहे हैं। और ये सवाल तब खड़ा हो रहा है, ये गुस्सा तब निकल रहा है जब आपने इन लोगों के घरों को उजाड़ दिया। एक चाचा वहां पे बहुत देर से बैठे हुए थे, अभी मेरी आवाज़ सुन के अंदर चले गए। उनकी मैं मनोदशा समझ सकता हूँ, एक उम्र में है और कितनी मेहनत से उन्होंने इस मकान को बनवाया होगा। काफ़ी देर से उसी सीढ़ी पे बैठे हुए थे, काफ़ी देरी, देरी से उसी सीढ़ी पे बैठे हुए थे। क्या बीत रही होगी उनके ऊपर। हाउसिंग बोर्ड और तमाम अधिकारियों की गलती, नगर निगम के अधिकारियों की गलती, और भुगत रही है ये आम जनता। मजाक बना के रख दिया है आप लोगों ने। जब चाहेंगे आम जनता को परेशान करेंगे। क्या करते हैं सर, क्या काम करते हैं आप?
मजदूरी करते हैं सर,
समझ रहे हैं आप मजदूर की कैसे घर बनवाता है? समझ में आता है आप लोगों को? एसी वाले कमरों में रहना है आप लोगों को।
बहुत मार मारा है सर,
कौ, कौ, कौन सा घर है आपका?
वो आ गया सर, बहुत तोड़ फोड़ किया है। जनानियों लोग, लड़कियों लोग को भी पीटा है, एकदम गुंडागर्दी की तरह का। ऐसे तो गुंडा भी नहीं करता है जैसे पुलिस वाले ने किया है। पुलिस वाली ने आकर के की है, इन लोगों को भी पिटाई किए हैं, सब बर्बाद कर दिया सर।
मारा है डंडा हमर तो दू महीना के पोता हलक जे बच गेलै के बैठा दे
बहुत गुंडागर्दी किया है सर।
कर दिया।
घर भी तोड़ दिया और गुंडागर्दी भी की है,
जी हाँ हाँ एकदम गुंडागर्दी किया है एकदम मनमानी
हाँ, पिटाई किया है, जनानियों को भी पीटा है, जेंट्स।
औरतों को भी पीटा है, औरतों को भी पीटा है।
किया है। हाँ।
हाँ जी, हाँ, औरतों को, लड़कियों को।
जी औरतों को भी पीटा है एकदम एकदम गुंडागर्दी किया है एकदम गुंडागर्दी एकदम।
एकदम गुंडागर्दी की।
कहाँ थे आप लोग जब घर टूट रहा था?
घर सामने थे हम लोग।
वहीं सामने थे सर, सामने थे।
घर के आँख के सामने घर टूट रहा था।
हाँ, और फोर्स मंगवा करके बोला कि एक भी बाहर निकलेगा तो पीटेंगे, और पीटता था सर,
जी जी हाँ। बाहर नहीं पीटेंगे। कितने को पीटा है? अनजान आदमियों को जाते आते भी पीटा है रास्ता में।
इस तरह से कर रहा था सर,
तब अनजान आदमी को भी पीटा है जाते आते हुए रास्ता में।
कुछ नहीं सुनता था।
इतना मनमाने किया है लोग रंगदारी।
पेट काट काट करके हम लोग एक एक ईंट जोड़े हैं सर।
तब
अब कहाँ रहेंगे हम?
एगो करकट चढ़ाने में आदमी को हालत खराब हो जाता है।
मेरे पास शब्द नहीं है, शब्दों की कमी है।
ये नीतीश जी की कमी है सर, सारे नीतीश जी की कमी है, जितने भी सरकारी अफसर हैं सबकी कमी है।
वोट लेवे वोट दीजिए वोट दीजिए सब।
हम लोग के पास बताते पक्का कागज़ है,
हम लोग को रजिस्ट्री ज़मीन है, रजिस्ट्री है।
वही मैं बात समझ रहा था, मेरे जो साथी हैं।
रजिस्ट्री है, रजिस्ट्री है सर।
सोनपुर कोर्ट से लिखा पड़ी है।
और वो नहीं, बहुत पुराना है, आज का नहीं है, कम से कम तीस साल हो गए, तीस साल बत्तीस साल जी।
रजिस्ट्री ज़मीन है। नब्बे का रजिस्ट्री, नब्बे का रजिस्ट्री, उन्नीस सौ नब्बे का, उन्नीस सौ नब्बे का।
ऊपर हो गए, कम ना हो गए हैं।
अब बताइए सर, हम लोग क्या करें अब, कहाँ बच्चे बच्चे जवान जवान लड़कियों को लेके जाएं, इस उम्र में क्या करेंगे?
NitishKumar जी ये पूछ रहे हैं कि अपनी जवान बेटियों को लेकर कहाँ जाएं इस उम्र में, जिस उम्र में इनको जो अपने पूरी ज़िंदगी की कमाई लगा के इन्होंने अपना घर बनवाया था वो तो टूट गया सर, तो क्या आपके वहाँ मुख्यमंत्री आवास पे भेज दिया जाए?
ये भी नहीं हमारी शक्ति है कि हम हज़ार रुपये किराया लेकर के रह सकते हैं, इतनी भी शक्ति हमारे में नहीं है सर।
किराया देने की सर पैसा नहीं, हम लोग मजदूरी करते हैं तो
पैसा है ये नहीं है तो कहाँ से किराया? भूखे तो चार दिन से ऐसे मर रहा है,
तो पेट चलता है सुबह शाम।
पैसा कहाँ से आएगा?
पेटो न चल रहा है अखनी।
कमाना है
स्मार्ट सिटी वाला भी प्रोजेक्ट यहाँ पे था।
नहीं नहीं देखिए इसमें जैसे वो चीज़ मैं जो समझा रहा था वो अलग चीज़ था।
इस चीज़ को सर मोदी जी तक पहुंचाइए।
वो जैसे ये इलाका जो है इसमें नगर निगम अलग पार्टी है, उसका कोई लेना देना ही नहीं है। हाउसिंग बोर्ड bihar सरकार की जो अर्बन हाउसिंग मिनिस्ट्री है, डिपार्टमेंट है, उसका मामला है ये। अब इसमें नगर निगम ने अपने तरफ से क्या किया है कि चूंकि इसमें से अधिकतर लोग बासिंदे थे, बहुत दिनों से रह रहे थे, तो उनका यहीं का वोटर आईडी था और तमाम चीज़ें था। तो जब घर बन गया तो यहाँ पर बिजलियाँ दौड़ गईं, यहाँ सड़क सड़क बनने की भी बातें चल रही थी, कुछ इलाकों में सड़क भी है, जैसे जो इलाका नहीं टूटा है उधर सड़क भी है अभी, इधर सबसे सॉफ्ट टारगेट इसको बनाया गया क्योंकि इधर नई कॉलोनियाँ थी। अच्छा, दूसरी तीसरी बात इसमें एक चीज़ और जाननी होगी कि इसमें मैक्सिमम लोग वैसे हैं जो बहुत कम आय वर्ग वाले हैं, क्योंकि जब यहाँ ज़मीनें बिक रही थी तो बहुत सस्ती ज़मीनें बिक रही थी बाकी patna की अपेक्षा, तो यहाँ कम आय वर्ग वाले लोगों ने भारी संख्या में ज़मीन खरीदी।
कौन घरवा में गृह निवास हुआ था जो हम आए थे जरा देखे हैं?
और इसमें अधिकतर लोग ऐसे हैं जिसमें अपने पूरे जीवन की पूंजी इस उम्मीद में लगा दी कि घर बनवा लेंगे तो घर से कुछ आय आएगा, क्योंकि शहरी इलाका है तो कुछ उससे हमारा चल जाएगा, क्योंकि रिटायरमेंट के बाद जो मजदूरी करने वाले लोग हैं या जो प्राइवेट सेक्टर में जॉब करने वाले, उनके पास कोई वो होता नहीं है। तो इस तरह का पूरा मामला है। स्मार्ट सिटी वाला जो मैं बात कर रहा था वो ये था कि पूरे पटना में स्मार्ट कूपन के द्वारा कचरा कलेक्शन होता है, जो कचरा कलेक्ट करने वाले कर्मचारी आते हैं और कलेक्ट करते हैं, उनका भी आप लोगों का कार्ड बन चुका था। तो अब सोचिए वो रजिस्ट्रेशन वगैरह हो गया था, तो इतनी केंद्रीय योजनाओं का, राज्य की योजनाओं का, सारी योजनाओं का लाभ इसी पते पर ये लोग उठा रहे हैं। उसके बाद भी सरकारों की आंखें बंद थी। जब ये निर्माण हो रहा था तब उनको बोलना चाहिए था। तो ये ये बात मैं आपको समझ
निर्माण के समय में पुलिस वालों वाले पैसा भी वगैरह वसूली वसूली करते थे, ऐसा भी कुछ सुनने में आया।
हाँ लेते थे सर कि नहीं तो बनाने नहीं देंगे, ये करेंगे, पैसा दो, ये करो, सारा कुछ करो।
हाँ सर पैसा वो लेते थे बनाने नहीं देंगे जेल भेज देंगे। जेल भेज देंगे ऐसे बोलता था। पैसा दे गया था।
जबकि हमारा पक्का ज़मीन है रजिस्ट्री है, रसीद कटती है, बिजली बिल देते हैं, पानी का बिल देते हैं, सारा कुछ हम दे रहे हैं सर।
रजिस्ट्री है।
तो जरा समझिए इस बात को कि buldozer पॉलिटिक्स कहाँ से कहाँ आ गई।
हमारे घर की लेडीज़ सर, हमारे घर की एक लेडी जब पुलिस वाले को बोलने गई ना और वीडियो बना रही थी कि हम आगे पहुंचाएँगे इस बात को, दरवाज़ा तोड़ के घुस गई पीटने के लिए कि वीडियो नहीं बनाएगी तुम, तुमको भी
buldozer पॉलिटिक्स
इसका मतलब है कि वो गलत काम कर रही है तब तो कह रहा है वीडियो नहीं बनाएगी।
पीटेंगे। घर में घुस करके खींचना चाहिए, खींच ली बाहर, मोबाइल छीन रही थी।
तब
ऐसे ऐसे उग्रवादियों की तरह किया है सर।
जैसे
ऐसे तो हिंदुस्तान पाकिस्तान कभी उग्रवादी नहीं करते जिस तरह से ये लोग किया है
डकैती जैसे करता है आदमी दिन दहाड़े
और करवाया गया है सर।
आप समझ रहे हैं।
करवाया गया।
हम तो ये कहेंगे हमारी ज़िंदगी बर्बाद हो गया, हमारे बच्चे बर्बाद हो गए, घर बर्बाद हो गए, अब तो हम बना भी नहीं पाएंगे। ये करवाया गया है और सारी दोष सरकार की है। बगैर ऑर्डर के चौवालीस कैसे लग गया यहाँ पर? पुलिस वाले तो नहीं चौवालीस लगा देंगे सर, ये तो सरकार ही कहे ऑर्डर देगी सर चौवालीस लगाने का, उसके बाद ये काम किया गया है कि दो आदमी नहीं घूमेगा, ना जमा होगा ना ये बदमाशी करेगा हम लोग को काम करने में।
रास्ता चलते हुए आदमी को पीटता था पुलिस।
बस आप इस बात को अब इस तरह से समझिए कि यहाँ पे जितने भी लगभग नब्बे बानवे घर तो तोड़े गए हैं,
और सर मैं ये आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि कम से कम मोदी जी तक ये पूरी पहुंचाइए इस बात को सर।
आपको क्या लगता है मोदी जी को इस बात की, की भनक नहीं होगी? उनको भी पता लग गया होगा।
लेकिन उन उनकी तो एक आवाज़ नहीं पब्लिक को आ रही है अभी तक।
वो नहीं सुनेंगे, वो बहरे हो चुके हैं।
कोई
सत्ता में बैठने के बाद लोग बहरे हो जाते हैं। कितने लोग लोगों का घर टूटा है?
बहुत सर, क्या हम गिनती से बताऊं, ज़्यादा सर, ज़्यादा नब्बे बानवे क्या ज़्यादा होगा सर,
नब्बे बानवे, नब्बे बानवे, नब्बे बानवे,
छियानवे घर टूटे हैं,
छियानवे घर टूटे हैं अब तक।
छियानवे।
छियानवे घरों पे।
तो छियानवे घर से मोदी जी को क्या हो जाएगा, क्या फर्क पड़ जाएगा उनको सर?
हमारा तो बर्बाद हो गया सारे परिवार।
आप आप ना बर्बाद हुए, मोदी जी को क्या लेना देना है? मोदी जी को लेना देना रहता तो ये buldozer चलवाते लोग।
बिठाए हम लोग, उसके बाद देखिए वोट देते हैं, वोट देते समय आगे वोट दीजिए, वोट दीजिए, सब मिलकर के वोट दे के बिठाए। इसलिए बिठाए इस कुत्ते को, किस लिए हम बिठाए हैं? हमारे आके बेटी बहू को पीटो, घर बार तोड़ दो, और टैक्स भी हम भरते गए। अब बताइए सर मैं क्या करूं अब इस उम्र में, बावन साल की उम्र चल रही है।
नीतीश जी जवाब दे पाइएगा तो दे दीजिएगा। थेथरई आप लोगों को आती है, राजनीति में थेथरई चरम सीमा पे पहुंच चुकी है, लेकिन राजनीति में थेथरई इस स्तर तक गिर जाएगी मुझे नहीं पता था। अब समझिए इस बात को कि ये जितने भी घर यहाँ पे बने हुए हैं, जितने भी घर यहाँ पे तोड़े गए हैं, वो सारे घर अगर अवैध निर्माण थे तो निर्माण से पहले क्यों नहीं रोके गए? अधिकारियों की गलती आम जनता क्यों भुगत रही है, इस बात का जवाब दीजिएगा। और जवाब यह भी दीजिएगा कि यदि ये सारी अवैध निर्माण है तो जो रजिस्ट्री हुई है वो रजिस्ट्री किस तरह से हो गई?
ये पोल यहाँ पे क्यों है? सड़कों का निर्माण क्यों हो रहा था? तमाम सरकारी योजनाओं का लाभ इन लोगों को इसी पते पे क्यों मिल रहा था? ये तमाम सवाल है NitishKumar जी, जो आपके मनसा पर संदेह पैदा करती है। सीएम आवास से चंद किलोमीटर की दूरी पे ये जगह है। आपको भनक नहीं थी? आपके अधिकारियों को भनक नहीं थी सर? इनका दर्द आपको नहीं दिखा सर? सर घर बनाने में पूरी जिंदगी लग जाती है सर, क्यों आपको इनका दर्द नहीं दिखा सर? ये जनता, bihar की जनता, ये सब कुछ देख रही है अपने आंखों से। जवाब आपको मिल जाएगा सर। यदि आपको लगता है कि ये मुद्दा नहीं है, ये बहुत बड़ा मुद्दा है। छियानवे लोगों का घर गिरा है, आपके लिए यह संख्या बहुत छोटी होगी, लेकिन bihar के जो मध्यम और निम्न वर्गीय लोग हैं वो इस मंजर को देख रहे हैं और वो ये जानते हैं कि अगर आज इनके साथ हो सकता है तो कल आप किसी के साथ तानाशाही कर देंगे, किसी के घर को गिरवाने के लिए buldozer भेज दे, भेज देंगे। देश में कानून व्यवस्था नाम की कोई चीज़ नहीं है, देश में जुडिशरी सिस्टम का कोई मतलब नहीं है। ये तमाम सवाल हैं और इन सवालों का जवाब ये जनता मांग रही है, दीजिएगा और बताइएगा कि ये तमाम लोग जिनके रोते रोते आंसू सूख गए हैं, अब सिर्फ मुंह से इनकी गाली और बद्दुआ निकल रही है, इन लोग की क्या गलती थी और ये लोग अब कहाँ जाएंगे अपने बच्चों को लेकर, जवान बेटियों को लेकर कहाँ जाएंगे? ये तमाम सवाल हैं NitishKumar जी, जिनका जवाब मैं लिख के देता हूं, दावा करता हूं, आपके पास नहीं होगा। जय हिंद।
और सर एक बात मैं कहना।